चंडिकड शहर में उस समय हड़कम मच गया जब शहर के एक नामी मॉल में एक मासूम बच्चे की टोई ट्रेन से गिर कर जान चली गई ये घटना बीते रविवार की है जब बच्चे के परिजन मौज मस्ती करवाने बच्चों को मॉल लेकर आये थे और जैसे ही बच्चा टोई ट्रेन में बैट कर खुश हो रहा था लेकिन वही खुशी कुछ देर बाद मातम में बदल गई बच्चे को आनन फानन में 32 अस्पताल ले जाया गया जहां इलाज के दुरान बच्चे की जान चली गई इस घटना का CCTV फुटेज भी सामने आया है जो की काफी विचलित करने वाला है इसलिए हम अपने दर्शकों को यह वीडियो नहीं दिखा रहे आपको बता दें इस मामले में DSP राम गोपाल ने बताया कि जतिंदर पाल की शिकायत पर इंड़ेट्रियल एरिया थाना पुलिस ने टॉय ट्रेन ओपरेटर बापु धाम निवासी सौरब और कंपनी के मालिकों के खिलाफ गैर इरादतन हत्या और लाप्रवही का मामला दर्ज किया है एक को गिरफतार कर लिया गया है पुलिस ने पोश्ट मार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया है ब्योरो रिप